नमस्कार, मैं गोपाल शर्मा स्वागत करता हूं आपका Tally के एक और नए यूजफुल वीडियो में। इस वीडियो में एक ऐसे प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं जिसके रिगार्डिंग कोई भी एक कंप्लीट वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है। हम लोग इस वीडियो में ये देखेंगे कि किस तरह से E-way bill के लिए ई वे पोर्टल पे जाकर रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद Tally को एज ए GSP हम लोग किस तरह से सेलेक्ट करेंगे और फाइनली किस तरह से हम लोग Tally से डायरेक्टली E-way bill generate करेंगे। स्टेप्स को मैं एकदम क्लियरली आपको समझाने वाला हूँ, इजी मोड में समझाने वाला हूँ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर फर्स्ट टाइम आए चैनल पे तो चैनल को Subscribe करते हुए बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल ज़रूर कर लीजिए। चलिए प्रोसेस पे चलते हैं। सबसे पहले इसके लिए हमें तीन प्रोसेस को कंप्लीट करना है। तो पहला प्रोसेस जो है वो है E-way bill portal पे जाके रजिस्ट्रेशन को क्लियर करना। इसके लिए आपके पास आपका जीएसटीएन नंबर होना चाहिए। चलिए क्या करना है, सबसे पहले आपको E-way bill portal को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको वहां पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस पे जाइए, E-way bill registration का ऑप्शन मिलेगा, उस पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करते ही आपके सामने जीएसटीएन नंबर टाइप करने का और उसके नीचे कैप्चा टाइप करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको आपका जीएसटीएन नंबर टाइप करना है और कैप्चा टाइप करना है। इसके बाद नीचे आपको मिलेगा गो का एक बटन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप गो पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई स्क्रीन खुल के आ जाएगी। इस स्क्रीन पे आपको आपकी सारी डिटेल मिलेगी जिसके द्वारा आपने अपना जीएसटीएन रजिस्टर्ड करवाया है, वो सारी डिटेल आपको यहाँ पे नजर आने लगेगी। और सबसे नीचे आपको नजर आएगा एक सेंड ओटीपी का बटन, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, जो कि आपने जीएसटीएन रजिस्टर्ड करते हुए दर्ज कराया होगा, उस पे एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ अपडेट करना है। अपडेट करते ही आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपके सामने एक नई स्क्रीन खुल के आ जाएगी। इस स्क्रीन पे आपको आपका यूज़र नेम बनाने का और उसका पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको यूज़र नेम सेट करना है, एक यूज़र नेम आप बना लें, पासवर्ड टाइप करें और री इंटर पासवर्ड में उसी पासवर्ड को फिर से टाइप कर दें और सेव पे आपको कर देना है क्लिक। इसके बाद फिर से पोर्टल को ओपन करना है। पोर्टल को ओपन करने के बाद आपको जाना है लॉगिन पे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है होम पे। होम पे जब आप क्लिक करेंगे तो नीचे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, उस पे आपको GSP का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पे क्लिक करना है। जब आप GSP पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्टर्ड फॉर जीएसटी सुविधा प्रोवाइडर का स्क्रीन खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी टाइप करना है जो आपको Tally के द्वारा अवेलेबल कराया गया है, और साथ ही आपको आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर भी यहाँ पे डालना है। जब ये सारा चीज़ आप कंप्लीट कर देंगे तो बगल में जो सेंड ओटीपी का बटन आपको नज़र आ रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। जब आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया नीचे एक बॉक्स खुल के आ जाएगा जिस पे इंटर ओटीपी का ऑप्शन रहेगा। यहाँ पे वही ओटीपी टाइप कर देना है जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आया है। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है और जब आप वेरीफाई पे ओटीपी पे क्लिक कर देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आपके सामने रजिस्टर्ड योर जीएसटी सुविधा प्रोवाइडर का नया स्क्रीन खुल के आ जाएगा। इस स्क्रीन पे ऑप्शन आपको मिलेगा ऐड न्यू का। अगर इससे पहले का जो प्रोसेस अभी आपने देखा कर रखा हो, मतलब आपने पहले से E-way bill portal पे जाकर रजिस्ट्रेशन कर रखा हो, तो सीधा आप इस स्क्रीन पे आ जाएं जहां से आप Tally को लिंक करेंगे, यानी एज ए GSP आप Tally को सिलेक्ट करेंगे। बहुत सारे यूजर ऐसे हैं जिन्होंने पहले से ही रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो उनके लिए यहाँ से स्टेप्स स्टार्ट होते हैं। अब यहाँ पे ऐड न्यू पे आपको करना है क्लिक। जब आप ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन का एक नया स्क्रीन खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको GSP नेम में सिलेक्ट यूजर का एक ऑप्शन मिलेगा, वहां पे क्लिक करना है और जितने ऐसे कंपनियां हैं या जो भी सॉफ्टवेयर अवेलेबल कराते हैं अकाउंटिंग की, जो रजिस्टर्ड है इन पोर्टल में एज ए GSP जिनको आप ले सकते हैं, वो यहाँ पे नजर आएंगे। इनमें से आपको चुनना है Tally को, क्योंकि हम Tally के बारे में बता रहे हैं। दूसरा कोई हो तो वो भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ Tally लेंगे। Tally लेते ही आप नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम और री इंटर यूज़र नेम का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन थोड़ा रुक जाएं, ये पहले से ही बना हुआ आपको मिलेगा, यानी यूज़र नेम आपको टाइप नहीं करना है, ये पहले से बना बनाया है और नीचे री इंटर में भी पहले से टाइप किया हुआ रहेगा। लेकिन इसके बगल में आपको तीन कैरेक्टर का सफिक्स टाइप करने का ऑप्शन मिलेगा, जहां पे आप अपनी मर्जी का कोई भी तीन कैरेक्टर सफिक्स ले सकते हैं। ये कंप्लीट कर लें और नीचे आपको पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन ध्यान रखना है आपको, आप अपना पासवर्ड जो है मैक्सिमम पंद्रह कैरेक्टर का ले सकते हैं। आप उतना बड़ा भी ले सकते हैं या उससे छोटा भी बना सकते हैं। पासवर्ड यहाँ पे सेट कर लें। पासवर्ड सेट करने के बाद नीचे री इंटर पासवर्ड पे वो पासवर्ड फिर से टाइप कर दें। ये हम लोग Tally में इस्तेमाल करेंगे। इतना करने के बाद ऐड पे क्लिक कर दें। अब आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं। अब ये आपका यूजर नेम और पासवर्ड वगैरह सेट हो चुका है। अब आगे का प्रोसेस किस तरह से Tally में इन चीज़ों को सेट करना है, किस तरह से हम Tally से E-way bill जनरेट करेंगे, चलिए इस प्रोसेस को हम लोग देख लेते हैं।
तो चलिए देखते हैं कि Tally Prime में कहाँ से E-way bill को इनेबल किया जाता है और इनवॉइस किस तरह से उसमें जनरेट की जाती है। तो सबसे पहले आपको जाना है कंपनी में और कंपनी में जाने के बाद आपको जाना है फीचर्स में। फीचर्स में यहाँ पे टैक्सेशन के अंदर आपको मिलेगा enable GST goods and services, इसको आप वाई कर दें। वाई करने के बाद जैसे ही आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे आपको E-way bill एप्लीकेबल का एक ऑप्शन मिलेगा, इसे यस कर दें। अगर आप ई इनवॉइसिंग का भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे भी यस कर दें और यहाँ पे सारी डिटेल फिट कर दें। जैसे अभी करंट में जो थ्रेशोल्ड चल रहा है वो चल रहा है फिफ्टी थाउजेंड का, तो यहाँ फिफ्टी थाउजेंड डाल दें। इनवॉइस वैल्यू यहाँ पे रखें और अप्लीकेबल फॉर इंटर स्टेट है, अगर आप इंटर स्टेट में भी पचास हज़ार के वैल्यू पे E-way bill चाहते हैं तो इसे ज़रूर यस कर दें। इसी तरह बाकी सेटिंग्स को यस करते हुए कंट्रोल ए करके इसे सेव कर दें। अगर आप इस स्क्रीन को सेव नहीं करेंगे तो जो भी आपने सेटिंग अभी चेंज करी है वो सेव नहीं होगा। उसके बाद इस स्क्रीन को भी आपको कंट्रोल ए करते हुए सेव करना है या टैब बटन दबाते हुए आखिर में आके भी सेव कर सकते हैं। अब आपने सफलतापूर्वक जीएसटी में E-way bill सर्विस को इनेबल कर दिया है। अब आपको जाना है वाउचर्स में और वाउचर्स में चलिए एक सेल्स इनवॉइस जनरेट करते हैं। यहाँ पे आ चुके हैं हम सेल्स वाउचर में। एंटर प्रेस करते हुए हम पार्टी अकाउंट में जा रहे हैं। यहाँ पे एक पार्टी मैंने ले लिया, जैसे रमेश कुमार, मैंने एंटर प्रेस किया। डिलीवरी डिटेल्स वगैरह फीड कर लीजिए, पार्टी डिटेल्स जो है वो भी फीड कर दीजिए। सेल्स लेजर में आप जिस तरह से लेना चाहते हैं वो ले लें। यहाँ पे मैं सेल्स अकाउंट लेता हूँ क्योंकि मैं कॉमन अकाउंट रखता हूँ। टैक्स क्लासिफिकेशन यहाँ पे क्लियर कीजिए। नेम ऑफ आइटम में जाइए और जो भी प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हैं उसे ले लें। जैसे यहाँ पे मैं स्मार्ट टीवी सेल कर रहा हूँ दो पीस, जिसका रेट छब्बीस हज़ार पाँच सौ है। अगर मैं दो पीस लेता हूँ तो पचास हज़ार से ऊपर का इनवॉइस बन जाता है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जो इनवॉइस वैल्यू है उस पे आपका E-way bill अप्लीकेबल है। इट मीन्स जो टोटल अमाउंट बनेगा उस पे आपका E-way bill अनिवार्य होगा। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही हमारा इनवॉइस पचास हज़ार से ऊपर जाता है, यहाँ पे जीएसटी का जो ऑप्शन है E-way bill का वो अपने आप यस हो जाता है। अगर ये बिल कम होगा, जैसे यहाँ देखिए, अगर मैं इसे कम कर देता हूँ, पीछे आते हैं और यहाँ जाके हम कर देते हैं इसे वन पीस। अगर वन पीस करते हैं तो अमाउंट कम हो जाता है और जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी E-way bill का जो ऑप्शन था वो शो नहीं कर रहा है। तो चूंकि हमने पचास हज़ार का थ्रेशोल्ड ले रखा है तो जैसे ही हमारा इनवॉइस वैल्यू पचास हज़ार से ऊपर जाएगा वो ऑप्शन ऑटोमेटिक इनेबल हो जाएगा। तो चलिए इसे मैं दो पीस कर देता हूँ जिससे हमारा E-way bill जो है वो अनिवार्य हो जाए। तो फिर से आगे बढ़ते हुए यहाँ पे मैंने टू पीस लिया और इसे सेव कर दिया। आगे बढ़े तो यहाँ आप देख सकते हैं अब आ चुका है हमारा E-way bill डिटेल्स के लिए जो ऑप्शन होता है वो यस हो चुका है। आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ पे CGST और SGST लगा रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पे इंट्रा स्टेट बेस पे सेल कर रहे हैं। एंटर प्रेस करते हुए नीचे आएंगे और प्रोवाइड GST E-way bill detail में यस है, यहाँ पे फिर से एंटर प्रेस करेंगे तो एडिशनल डिटेल सेल टैक्सेबल में हमारा जो E-way bill का डिटेल होता है वो फीड करने का स्क्रीन खुल के आ जाएगा। यहाँ आपको ध्यान देना है कि एड्रेस और पिन कोड वगैरह ज़रूर भरें, अदरवाइज E-way bill जो है उसमें एरर आ जाएगा। यहाँ पे सप्लायर का मैंने डिटेल भर दिया है, एड्रेस भर दिया है, यहाँ पे पिन नंबर डाल दीजिए।
प्लेस का जो है आपका एड्रेस वो डाल दीजिए। फिर एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे, मेलिंग डिटेल में आएंगे, एड्रेस टू यहाँ जिसे भेज रहे हैं उसका एड्रेस डालिए, पिन कोड यहाँ पर भी आपको डाल देना है। इसके बाद प्लेस वगैरह जो है वो भर दीजिए। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। डिस्टेंस आपको किलोमीटर में देना है, कितना डिस्टेंस है अप्रोक्स डालना है, कोई ज़रूरी नहीं है कि एकदम सेम टू सेम मिला लें। चलिए मान लेते हैं 50 किलोमीटर है। एंटर मैंने प्रेस किया। अब ये पूछता है कि ट्रांसपोर्टर का नेम क्या है। अगर आपने पहले से बना रखा है उसका लेजर तो ऑटोमेटिक यहाँ पे आपको उसका लेजर दिखेगा, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, न्यू में जाएं, एंटर प्रेस करें और ट्रांसपोर्टर का नाम बना लें, जैसे Kumar and sons. Enter press किया हमने। ट्रांसपोर्टर का आईडी जो भी हो वो ट्रांसपोर्टर से पूछ लें और वो आईडी यहाँ पे डाल दें। जैसे हम यहाँ पे एक आईडी ले लेते हैं। एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब ये पूछेगा कि मोड क्या है आपका ट्रांसपोर्ट का, रोड है, रेल है, एयर है या शिप है, जो रहे वो आप ले लें। इसके बाद व्हीकल नंबर आपसे पूछेगा, व्हीकल नंबर डाल दें। एंटर प्रेस करते हुए व्हीकल टाइप्स में कौन सा है, रेगुलर है या ओवर डायमेंशनल कार्गो है, वो आप ले लें। यहाँ पे मैं रेगुलर ले रहा हूँ और एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद रेफरेंस वगैरह क्लियर करते हुए इसे सेव करेंगे। जैसे ही सेव करेंगे तो एक पॉपअप आपको देगा Tally Prime कि do you want to send voucher details for e-way bill generation. अगर आप यस कर देते हैं तो आपसे आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगेगा। अगर आप ऑनलाइन हैं तो ये बिल जो है वो E-way bill portal में सबमिट हो जाएगा और वहां से ऑटोमेटिक ई बिल इनवॉइस नंबर जो है वो आपके इस इनवॉइस में आके फीड हो जाएगा।
अब यहाँ पे आपको येस पे क्लिक करना है। येस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने GSTN number, user name और पासवर्ड लिखने का स्क्रीन खुल के आ जाएगा। अभी जो आपने रजिस्टर्ड किया था यूज़र नेम और पासवर्ड वगैरह और जीएसटीएन नंबर, वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और ध्यान रखना है कि आपको ऑनलाइन रहना है, तभी Tally से डायरेक्टली आप E-way bill बना पाएंगे और इसे अपडेट कर पाएंगे। यहाँ पे ये सारी चीज़ें आप टाइप कर दें। टाइप करने के बाद आपको इसे ऑनलाइन में आगे बढ़ना है। तो टाइप करने के बाद कुछ करना नहीं है, बस इंटर प्रेस कर दीजिए। जैसे मैंने पासवर्ड डाला और इंटर पे क्लिक कर दिया। अब ये हमारा E-way bill जनरेट करने के प्रोसेस में लग गया है। जैसे ही ये कंप्लीट कर लेगा तो हमारे सामने एक इन्फॉर्मेशन खुल के आ जाएगा कि E-way bill जनरेटेड सक्सेसफुली, मतलब हमारा E-way bill बन चुका है और उसकी सारी डिटेल जो है वो हमारे Tally के जो बिल है उसमें भी अपडेट हो चुका है। अब आप इस बिल को चाहें तो यहाँ से प्रिंट ले सकते हैं, बाद में चाहें तो प्रिंट ले सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा कंप्लीट कर सकते हैं। अब आपका E-way bill जनरेट हो चुका है। तो यहाँ पे प्रीव्यू करके चलिए देख लेते हैं कि E-way bill हमारा जनरेट हुआ है या नहीं। तो ये हो चुका है हमारा अपडेट, ऊपर में सारी डिटेल्स आ चुकी है। यहाँ आप देख सकते हैं ये सारा डिटेल हमें नज़र आ रहा है। तो कुछ इस तरह से आप अपने E-way bill को आसानी से Tally से डायरेक्टली जनरेट कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके सारे सवालों के जवाब दे चुके होंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही यूजफुल वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए चैनल को Subscribe करते हुए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही यूजफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।